टीवी के पॉपुलर शो गुम है किसी के प्यार में में छः साल का लीप आने वाला है। कई हफ्तों की अटकलों के बाद ये पुष्टि हो गई है कि जल्द ही पाँच से छः साल का लीप देखने को मिलेगा। ऐसी अटकलें लगाई जा रही है कि शक्ति अरोरा यानी ईशान शो से अलविदा कह देंगे। ऐसा कहा जा रहा था कि मेकर्स शो में भाविका शर्मा को बरकरार रखने वाले हैं, जबकि कई किरदार शो छोड़ देंगे। इस सीरियल में लव ट्रायंगल की कहानी को दर्शकों का भरपूर प्यार मिला है। हालांकि अब इस शो में पाँच से छः साल का लीप देखने को मिलेगा। ऐसे में अब गुम है किसी के प्यार में में कई नए चेहरे नजर आएंगे। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस शो में विलन के कैरेक्टर के लिए एक एक्टर को फाइनल कर लिया गया है। निर्माता राजेश राम सिंह ने पहले शो में लीप की अफवाह को नकार दिया और शक्ति अरोड़ा के शो छोड़ने की अफवाह को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि शक्ति शो का हिस्सा हैं और उनके शो छोड़ने की अटकलें झूठी है। प्रोडक्शन हाउस ने यू टर्न लेते हुए लीप ट्रैक को कहानी में शामिल कर लिया है। रिपोर्ट के मुताबिक लीप का प्रोमो जल्द ही शूट किया जाएगा और लीप एपिसोड जून 2024 के आखिरी हफ्ते में टेलीकास्ट होना शुरू हो जाएगा। जानकारी के मुताबिक शक्ति अरोरा अपने आखिरी एपिसोड की शूटिंग 10 जून या 12 जून को करेंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि चैनल और प्रोडक्शन हाउस ने लीप के बारे में चुप्पी साध रखी है। कहा जा रहा है कि शो के कुछ कलाकार डेली सोप को जल्द ही अलविदा कह देंगे। कहा जा रहा है कि मेकर जल्द ही एक प्रोमो जारी कर दर्शकों को लीप के बाद के एपिसोड की एक झलक दिखाएंगे। हालांकि लीप को लेकर एक्टर या चैनल की तरफ से अभी भी कोई पुष्टि नहीं की गई है। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।